स्टूडेंट्स, bhardwaj classes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे काली सिंध व सहायक नदियां, यानी काली सिंध एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज। ये River of rajasthan का हमारा पार्ट थर्ड है। पिछले पार्ट में यानी पार्ट सेकंड में हमने chambal river के बारे में देखा था और उससे पिछला जो पार्ट था पार्ट फर्स्ट, उसमें हमने देखा था राजस्थान से जो नदियां बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी में जाती हैं, यानी बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में जाती हैं, उसकी ट्रिक क्या थी। तो पिछले दोनों ही वीडियोस के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वो आप चेक कर लेना। तो स्टार्ट करते हैं हम काली सिंध व उसकी सहायक नदियां। ये स्क्रीन पर आपको इंडिया का मैप दिख रहा है। इस इंडिया के मैप में मैं एक बार आपको बताता हूं जिस रिवर के बारे में हम पढ़ने वाले हैं वो कौन सी रिवर है। मैं एक बार ब्लू पेन चलाऊं यहाँ पे। देखो, जिस रिवर के बारे में हम पढ़ रहे हैं मैं उस पर पेन चलाता हूँ। ये काली सिंध के बारे में पढ़ रहे हैं, ये काली सिंध नदी है जिस पर पेन चलाया, ठीक है। ये कहाँ से आती है उस जगह को मैं डॉट करता हूँ रेड पेन से, ये डॉट किया यानी यहाँ से आती है, ठीक है। और ये दूसरी एक ब्लू लाइन है जिस ब्लू लाइन के साथ ये आपको मिलती हुई दिखाई दे रही है, उसको मैं एक बार ब्लैक कर देता हूँ। ये ब्लैक पेन चलाया, इस लाइन के साथ ये यहाँ पर मिल रही है इस जगह पर, और ये आगे तक कर देता हूँ। ये ब्लैक लाइन से जिसको हमने शो किया ये chambal river है। chambal river के बारे में पिछले वीडियो में हमने पढ़ लिया था, एक बार उस वीडियो को भी आप देख लेना। तो इसका मतलब आज जिस नदी के बारे में हम पढ़ेंगे काली सिंध के बारे में, वो मध्य प्रदेश यानी एमपी से तो आती है और राजस्थान में chambal river के साथ मिल जाती है। तो यहाँ इसकी इतनी कहानी है, ठीक है। अब इंडिया के दूसरे मैप में हम समझते हैं एक बार स्टेट के साथ। जैसे यहाँ पर स्टेट की टेरिटरीज शो नहीं हो रही इस मैप में, स्टेट की जो राज्यों की जो सीमाएं हैं, यहाँ ये दूसरा मैप है, यहाँ पर शो हो रही है, इसमें जरा देखना आप। ये जो मैं सर्किल कर रहा हूं ये राजस्थान का हिस्सा है और ये जो दूसरा सर्किल कर रहा हूं ये मध्य प्रदेश का हिस्सा है, ठीक है। इन सर्किल को हटाता हूं। काली सिंध के बारे में जो हम पढ़ेंगे वो उसका हिस्सा आता है इस सर्किल के अंदर। इसमें मध्य प्रदेश भी आ गया इस हिस्से में और राजस्थान भी आ गया। अब देखो मैं इसको भी हटा देता हूं। इस हिस्से में आप एक बार अच्छे से राजस्थान का मैप देख लें, क्योंकि अभी इस स्लाइड को मैं ऊपर करूंगा और वहां पर राजस्थान के मैप में पर्टिकुलर काली सिंध की हम बात करेंगे, ठीक है। ये मैप आपने अच्छे से देख लिया, पॉज करके देख लेना, मैं स्लाइड को ऊपर कर रहा हूं। अगर bhardwaj classes का यूट्यूब चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें और दूसरों के साथ शेयर भी करें, ताकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए जरूर, जो ज़रूरी वीडियोस हैं वो आपको भी अवेलेबल हो सकें और दूसरों को भी अवेलेबल हो सकें। ये राजस्थान के मैप पर हम आ गए, स्लाइड हमने ऊपर कर ली। देखो यहाँ पर इंडिया के मैप में जो हमने हिस्सा देखा था ये पर्टिकुलर इसकी हम बात कर रहे हैं, क्योंकि यही वो हिस्सा है जो काली सिंध रिवर से रिलेटेड है। इसमें ये नीचे वाला हिस्सा तो आ गया मध्य प्रदेश का और ये ऊपर वाला राजस्थान के मैप में है ही, ठीक है। यहाँ पर आपको एक रिवर दिख रही है ब्लू लाइन से, मैं जूम करता हूं एक बार और जूम करने के बाद उस पर ब्लू लाइन चलाता हूं। ये जूम किया मैंने, ठीक है। और यहाँ पर ये ब्लू लाइन मैं इस ब्लू पर ही चला देता हूं और डार्क ब्लू, ये है chambal river.
इसके बारे में हम पिछले लेक्चर में देख चुके हैं। तो काली सिंध क्या होगा, मध्य प्रदेश से तो आएगी एमपी से, और राजस्थान में इस chambal river से मिल जाएगी, यानी इतनी कहानी है इसकी। अब ये कहाँ कहाँ से आती है, राजस्थान के कौन से स्टेट, राजस्थान के कौन से जिलों में जाती है, उसके बारे, उसके लिए पढ़ने के लिए हम एक बार स्लाइड को पीछे करते हैं। ये मैंने आपके लिए तैयार की है, काफ़ी मेहनत की है इस स्लाइड को मैंने प्रिपेयर करने के लिए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे ना तो आप अपने कमेंट जरूर करना और इसको सब्सक्राइब करना चैनल को, ताकि मेरा भी मनोबल बढ़े। तो हम पढ़ रहे हैं काली सिंध के बारे में, ठीक है। कौन से स्टेट से रिलेटेड है, मध्य प्रदेश और राजस्थान, ठीक है, समझ चुके हम मैप में। अभी आगे बढ़ते हैं। इसका उद्गम स्थल, उद्गम स्थल का मतलब होता है पॉइंट ऑफ ओरिजिन, यानी जहां से ये आ रही है। तो कहां से आ रही है, देखो मध्य प्रदेश से आ रही है। मध्य प्रदेश में कौन से जिले से, देवास से। देवास जिले में कौन से गांव से, बागली गांव से। देखो मैंने इतना डीप से इसलिए लिखा क्योंकि कई बार आपसे स्टेट पूछा जाता है तो मध्य प्रदेश पर टिक कर देना, आपसे पूछा जाता है किस जिले से आती है मध्य प्रदेश के तो देवास कर देना, आपसे पूछा जाता है कि किस गांव से आती है पर्टिकुलर तो बागली कर देना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो जब ये मध्य प्रदेश से आगे राजस्थान की ओर आती है तो इसके रास्ते में एक स्टेट हाईवे आता है मध्य प्रदेश का, जो स्टेट हाईवे है नंबर 18, ठीक है। ये state highway, state highway number 18 Indore और भोपाल इन दोनों को जोड़ता है। चलो भैया आगे चलते हैं। अब अब इसने राजस्थान में एंटर कर लिया, प्रवेश कर लिया, ठीक है। राजस्थान में कौन से जिले में प्रवेश करती है, झालावाड़ में। पर्टिकुलर कौन से स्थान पर, कौन से गांव में प्रवेश करती है, रायपुर गांव में। आपको बात समझ में आ रही होगी मैं इतना ये पर्टिकुलर जगह की बात क्यों कर रहा हूं, क्योंकि कई बार आरपीएससी जिले का नाम न पूछते हुए पर्टिकुलर जगह का नाम पूछ लेती है। तो ध्यान रखना, राजस्थान के झालावाड़ के रायपुर गांव में प्रवेश करती है। चलो भैया आगे चलते हैं। अब झालावाड़ में जब इसने प्रवेश कर लिया तो और कहां कहां जाती है ये संबंधित जिले, यानी जहां पर ये जाएगी। तो झालावाड़ में गई, झालावाड़ के अलावा बारां में जाती है और बारां के बाद कहां चली जाती है, कोटा में चली जाती है। अब कोटा में इसका सफर जो है ना वो समाप्त हो जाता है। देखो कोटा में जाती है, कोटा में एक गांव आता है नोनेरा, पिछले लेक्चर में मैंने बताया था आपको। कोटा में एक गांव आता है नोनेरा, नोनेरा में कौन सी नदी से मिल जाती है, ये chambal nadi से मिल जाती है, ठीक है भैया। ये इसकी यहां तक की कहानी हो गई पूरी। अब देखो chambal nadi से मिल जाती है इसलिए हम इसको चंबल की सहायक नदी कहते हैं, क्योंकि ये चंबल से जाकर मिल रही है। और जो नदियां काली सिंध से आकर मिलेंगी ना वो काली सिंध की सहायक नदियां कहलाएंगी, यानी ट्रिब्यूटरीज ऑफ काली सिंध। एक मिनट ये हटा दूं मैं इसको। हम्म, ये आगे लिखा हुआ है ट्रिब्यूटरी ऑफ chambal river, क्योंकि चंबल की सहायक है इसलिए मिल जाती है। कुल लंबाई की बात करें तो टोटल इसकी जो लेंथ है वो है 278 किलोमीटर और राजस्थान में इसकी जो टोटल लंबाई है वो है 145 किलोमीटर। अब देखो वीडियो में आपको कुछ इमेज दिख रही है, ये मैं समझाऊंगा इसका मतलब क्या है। अब मेन जो प्रॉब्लम आती है स्टूडेंट को वो ये आती है कि सर ये सारी चीज तो हमको ध्यान हो जाती है, लेकिन जब किसी नदी की सहायक नदियों से रिलेटेड अगर क्वेश्चन आ जाता है तो वहां प्रॉब्लम आ जाती है। जैसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि निम्नलिखित विकल्पों में से जो ऑप्शन आपको दिए हुए हैं इन गिवन ऑप्शंस, चंबल नदी, इसकी सॉरी काली सिंध की कौन सी सहायक नदियां हैं या कौन सी काली सिंध की सहायक नदियां नहीं है। तो इसके लिए आपको क्या है, सारी नदियों का ही ध्यान होना चाहिए कि काली सिंध की कौन कौन सी सहायक नदियां। उसकी मैंने ट्रिक बनाई है, देखो मैं ये बताता हूं आपको। ये ट्रिक क्या है, ऊनी कपड़ों पर आंच। समझना कि दीपावली का टाइम था, आप पटाखे छोड़ रहे थे, पटाखे छोड़ने से ये आपके ऊनी वस्त्र हैं और इन ऊनी वस्त्रों पर आंच लग गई। आंच बोलते हैं ना हम आग को, वैसे आंच होता है लेकिन यहां पर मैंने आंच लिखा है, ठीक है। अब देखो इसका मतलब क्या है, ट्रिक आ गई ना समझ में आपको। ऊनी कपड़ों पर आंच, कि ऊनी कपड़े थे दीपावली के समय, क्रैकर्स पटाखे छोड़ रहे थे, उन पर आंच लग गई। ऊ का मतलब हो गया उजाड़, नी का मतलब हो गया निवाज, कपड़ों कपड़ों का देखो कोई मतलब नहीं है, केवल इस लाइन को जोड़ने के लिए बनाया मैंने। पर पर का मतलब हो गया परवन, ये देखो परवान हो गया, परवान नहीं है, ये आ की मात्रा काट लेना, परवन नदी है, ठीक है, टाइप में मिस्टेक हो गई होगी। आ का मतलब है आहू और चय का मतलब है चंद्रभागा। तो यहां पर ये काली सिंध की सहायक नदियां हो गई। अब अब अगर आपको एक बार में ध्यान नहीं हुआ हो तो कोई बात नहीं, वीडियो को पॉज करके देख लेना या वीडियो को आप दोबारा एक बार प्ले करके देख लेना। अब देखो इस काली सिंध नदी से रिलेटेड कुछ और क्वेश्चंस होते हैं जो आरपीएससी पूछती है फ्रीक्वेंटली। ये आपको स्क्रीन पर एक इमेज दिख रही है, ये है भैया गागरोन का दुर्ग। गागरोन मैं लिखूं, गागरोन, ठीक है, झालावाड़ जिले में आता है। ये इसलिए दिख रही है इमेज आपको क्योंकि काली सिंध रिवर जब राजस्थान में एंटर करती है झालावाड़ जिले में, तो झालावाड़ में गागरोन स्थान पर वो जाती है और गागरोन स्थान पर उससे एक नदी आकर मिलती है जिसका नाम है आहू। मैं स्लाइड पीछे करता हूं, ध्यान करो, देखो आहू थी ना, ये रहा, आ से ये हो गया, आ से आहू, तो ये आहू उसकी सहायक नदी है, यानी कि काली सिंध से आकर मिलेगी। अब देखो जब ये आकर मिलती है तो ये आहू और काली सिंध यहां पर मिल रही है और एक दुर्ग यहां पर बनाया हुआ है जिसको हम बोलते हैं गागरोन का दुर्ग। ये देखो इसके चारों तरफ पानी भरा हुआ है, इसलिए हम इसको जल दुर्ग भी बोलते हैं। ये झालावाड़ जिले में आता है। तो मैं थोड़ा इसके बारे में बता देता हूं क्योंकि नदियों से रिलेटेड और आरपीएससी पूछ लेती है। तो ये गागरोन का दुर्ग है, जल दुर्ग बोला जाता है। इसकी विशेषता है ये बिना नींव का है, इसकी कोई नींव नहीं है। मैं केवल जनरल बात करूंगा इस दुर्ग के बारे में, काफी डिटेल से नहीं जाऊंगा क्योंकि दुर्ग का जो मैं लेक्चर बनाऊंगा, वीडियो बनाऊंगा, उसके बारे में मैं स्पेशल इसके बारे में डिस्कशन करूंगा, ठीक है। अब देखो किन नदियों के संगम पर है, काली सिंध और आहू। कौन से स्थान पर मिलती हैं? सामेला स्थान पर, यानी जहां मिल रही है ये कौन सा स्थान है, सामेला स्थान पर, ठीक है भैया। अब ध्यान देना एक चीज को, देखो 21 जून सन 2013 को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था यूनेस्को द्वारा। यूनेस्को द्वारा इस दुर्ग को विश्व धरोहर सूची में, देखो विश्व की एक धरोहर सूची होती है, वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट होती है, जिसको यूनेस्को की एक समिति होती है, एक संस्था होती है जिसको कहा जाता है W H C, world heritage committee. तो वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी क्या करती है, विश्व धरोहर सूची में शामिल करती है। विश्व के बहुत सारे स्थान होते हैं, तो इस दुर्ग को शामिल किया गया है। ये देखो यूनेस्को की मैंने फुल फॉर्म भी लिखी है यहां पर, यूनाइटेड नेशन Educational scientific and cultural organisation. ठीक है भैया, ये आगे मैंने लिखा है और समझा दिया आपको कि विश्व धरोहर समिति होती है, वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी। अब एक चीज का ध्यान रखना, देखो इसको जो विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था वो वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी का सैंतीसवां सत्र था, यानी थर्टी सेवंथ सेशन था। और कहां पर हुआ था ये? कंबोडिया में, यानी कंबोडिया में सैंतीसवें सत्र में 21 जून सन 2013 को गागरोन के दुर्ग को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया। अब एक बात और ध्यान रखना, ये अकेला ऐसा दुर्ग नहीं था जिसको शामिल किया गया, इसके साथ टोटल यानी इसके सहित कुल छह दुर्गों को, राजस्थान के कुल छह दुर्गों को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था। और वो दुर्ग कौन कौन से हैं, ये ट्रिक याद रखना, आम गाजर चीकू। क्या ट्रिक है? आम गाजर चीकू, यानी कि आम का मतलब है आमेर, गा का मतलब है गागरोन, जय का मतलब है जैसलमेर, रे का मतलब है रणथंबोर, ची का मतलब है चित्तौड़ और कू का मतलब है कुंभलगढ़। ठीक है, कू का मतलब क्या है? कुंभलगढ़। यानी राजस्थान के इन कुल छह दुर्गों को 21 जून सन 2013 को यूनेस्को के द्वारा अपनी वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी के सैंतीसवें सत्र में कंबोडिया राष्ट्र में विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया। क्लियर है भैया, यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अब थोड़ा सा हम और आगे बढ़ते हैं। ये डिस्कशन हो गया, ये भी चर्चा हो गई। ठीक है, अब देखो एक चीज और ध्यान रखना कि काली सिंध के सहारे जो शहर बसे हुए हैं, जो कस्बे बसे हुए हैं, तो मैंने यहां पर एक ये नदी दिखा दी आपको। ठीक है, ये नदी हो गई और इस नदी के ये लेफ्ट साइड में आप जब इस वीडियो को देख रहे होंगे तो आपके लेफ्ट साइड में झालरा पाटन दिख रहा होगा। इसका मतलब नदी के लेफ्ट साइड में बाईं ओर तो क्या है, झालरा पाटन, और आप जब वीडियो देख रहे हैं तो आपको राइट साइड में यानी कि दाईं ओर आपको दिख रहा है झालावाड़। यानी मतलब क्या है कि काली सिंध के बाईं ओर तो लेफ्ट साइड में तो झालरा पाटन है और दाईं ओर में क्या है, झालावाड़। तो ये हमारा काली सिंध से रिलेटेड था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, अच्छे से समझ में आया, तो आप bhardwaj classes का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और इसको साथ दूसरों के साथ शेयर करें और कमेंट जरूर करें कि आपको ये वीडियोस कैसे लग रहे हैं, आपको ये लेक्चर समझ में आ रहे हैं या नहीं आ रहे। Thank you.